हेलो बच्चों, माई सेल्फ संजीव शुक्ला और मैं आप सबका स्वागत करता हूं हमारे इस वीडियो में। इस वीडियो में आप लोगों को ये बताने वाला हूं कि अगर आप IIT JAM में अच्छी रैंक लाना चाह रहे हैं, अच्छा स्कोर करना चाह रहे हैं, तो आप कैसे ऐसा कर सकते हैं, क्या आपकी Strategy होनी चाहिए एग्जाम में जिससे कि आप अपने इस लक्ष्य को प्राप्त कर सकें। ठीक है, चलिए देखते हैं। सबसे पहली चीज़ तो आपको ये समझना पड़ेगा कि आपका जो एग्जाम पैटर्न है वो क्या है। आपको सबको लगभग पता है कि एग्जाम में कैसे क्वेश्चंस आते हैं और एग्जाम में जो है आ, कितने सेक्शंस एंड ऑल that. एक बार उसको क्विकली देख लेते हैं एक बार, उसके बाद फिर डिस्कस करेंगे कि आपको अच्छा स्कोर करने के लिए क्या-क्या करना चाहिए आगे। ठीक है ना। तो अगर मैं बात करूं आपके एग्जाम पैटर्न की, तो आपका एग्जाम पैटर्न जो है उसमें सेक्शन ए में जो आपके एमसीक्यूज आते हैं, आपको पता है सेक्शन ए में एमसीक्यूज दो प्रकार के होते हैं, एक वन मार्क वाले और एक दो मार्क्स वाले। ठीक है ना। तो सेक्शन ए में जो आपके एक से लेकर के दस नंबर तक के क्वेश्चन होते हैं वो कौन से होते हैं? एक से लेकर के दस नंबर तक के क्वेश्चन जो है आपके वो होते हैं वन मार्क वाले। ठीक है ना। उसके बाद नेक्स्ट जो है आपका सेक्शन ए में ही इलेवन से थर्टी नंबर तक के क्वेश्चन जो है वो टू मार्क्स वाले क्वेश्चन होते हैं। ठीक है, पहले एक से दस जो है वो वन मार्क्स के हो गए, उसके बाद आपके इलेवन से थर्टी तक जो है वो टू मार्क्स वाले क्वेश्चन हो गए, है ना। और जो आपका सेक्शन ए है जिसमें क्वेश्चन नंबर वन से टेन में अगर आपका गलत हुआ क्वेश्चन तो आपको पता है कि minus point three three marks आपके हो जाते हैं, है ना। एक क्वेश्चन गलत होने पे पॉइंट थ्री थ्री मार्क्स जो है आपके वो डिडक्ट हो जाते हैं। ठीक है, और अगर आपके दो नंबर वाला क्वेश्चन एक गलत हुआ तो उसके आपको पता है minus point six six marks आपके लग जाते हैं, मतलब पॉइंट सिक्स सिक्स मार्क्स जो है वो कैंसिल हो जाते हैं। ठीक है ना, डिडक्ट हो जाते हैं आपके टोटल मार्क्स में से। तो ये आपका सेक्शन ए का कंप्लीट सिनेरियो हो गया कि सेक्शन ए में आपके एक से लेकर के दस तक के क्वेश्चन जो है वो एक मार्क्स के आते हैं, इलेवन से लेकर के थर्टी तक टू मार्क्स के क्वेश्चन आते हैं, वन टू टेन जो आपके क्वेश्चन नंबर होते हैं उनमें अगर आपने गलत किया है तो माइनस पॉइंट थ्री थ्री होता है, और अगर आपने ये दो नंबर वाले क्वेश्चन में गलत कर दिया क्वेश्चन तो फिर आपका माइनस पॉइंट सिक्स सिक्स हो जाता है। ठीक है, ये हम सब समझ चुके हैं। नेक्स्ट आपका जो सेक्शन बी आता है, सेक्शन बी में आपके एमएसक्यू आते हैं। ठीक है, इकतीस से चालीस, क्वेश्चन नंबर इकतीस से चालीस, ये सब होते हैं टू मार्क्स के, है ना, और उनमें कोई नेगेटिव मार्किंग नहीं होती है। मल्टीपल सेलेक्ट क्वेश्चन में ये होता है कि अगर आपने जो भी ऑप्शन सेलेक्ट किए हैं अगर वो सही है तो आपको पूरे नंबर मिलेंगे, गलत है तो कोई नंबर नहीं मिलेगा, लेकिन कोई नंबर कटेगा नहीं अलग से। ठीक है ना, ये आपका सेक्शन बी का कहानी हो गया। ठीक है, नेक्स्ट अगर आप देखें तो नेक्स्ट जो आपका सेक्शन सी है, न्यूमेरिकल आंसर टाइप क्वेश्चंस होते हैं इसमें। इसमें क्वेश्चन नंबर 41 से 50 जो है वो एक मार्क्स के होते हैं और 51 से 60 जो है वो टू मार्क्स के होते हैं। इस सेक्शन में भी कोई नेगेटिव मार्किंग नहीं है, ठीक है। न्यूमेरिकल आंसर टाइप में और सेक्शन बी जो आपका मल्टीपल सेलेक्ट क्वेश्चन में कोई भी नेगेटिव मार्किंग नहीं है, ठीक है। इस चीज को समझते चलिएगा, ठीक है, कि देखो जब आप एग्जाम देने चाहते हो तो ऐसा नहीं है कि आपको सारे क्वेश्चन आ रहे होंगे, और ऐसा कभी भी एक्सपेक्ट करके किसी भी एग्जाम में कोई नहीं जाता है समझदार इंसान, सारे क्वेश्चन आपसे कभी नहीं होंगे। तो आपको ये Strategy खुद बनानी पड़ेगी, देखनी पड़ेगी कि किस प्रकार से हम जो है क्वेश्चंस करें, ज़्यादा से ज़्यादा क्वेश्चंस हम सही कर सकें, और अगर कहीं रिस्क लेना भी है तो क्या उसके लिए भी क्या Strategy है, है ना। रिस्क मैनेजमेंट भी आपको आना चाहिए कि अगर कहीं आपने कुछ, आपको लगता है कि यहाँ पे गलत कर दिया है तो उसके लिए कैसे तैयार रखें अपने आप को, कैसे उसकी भरपाई करें, ठीक है, वो भी मैं आपको भी आपको एक्सप्लेन करूंगा। तो ये आपका ओवरऑल हो गया कि section A, section B, section C में कितने क्वेश्चंस आते हैं, कितने मार्क्स के क्वेश्चंस आते हैं, है ना, कितनी नेगेटिव मार्किंग है, ठीक है। अब आगे देखते हैं कि अगर मैं total section wise marks distribution देखूं, है ना, हर सेक्शन कितने नंबर का है, तो वो क्या होने वाला है, देखिएगा ध्यान से। सेक्शन वाइज टोटल मार्क्स, तो अगर मैं सेक्शन ए में क्वेश्चन नंबर वन से टेन की बात करूं तो टोटल टेन मार्क्स के हो गए आपके ये, क्योंकि वन से टेन तक हर क्वेश्चन जो है एक मार्क्स का था। दस नंबर का आपका हो गया सेक्शन ए का क्वेश्चन नंबर वन टू टेन। उसके बाद जो आपके हो गए क्वेश्चन इलेवन से थर्टी, है ना, ये टोटल ट्वेंटी क्वेश्चन, हर क्वेश्चन टू मार्क्स का, तो कितने क्वेश्चन, कितने मार्क्स का हो गया ये, फोर्टी मार्क्स का। ये कितने मार्क्स का हो गया आपका, टेन मार्क्स का। तो अगर आप देखो तो टोटल सेक्शन ए आपको कितने नंबर दिला सकता है, सेक्शन ए आपको दिला सकता है टोटल फिफ्टी मार्क्स, ठीक है। सेक्शन ए टोटल आपका है फिफ्टी मार्क्स का, पचास नंबर का पूरा अकेले आपका सेक्शन वन है, सेक्शन ए है, ठीक। तो ये समझिएगा सेक्शन ए टोटल फिफ्टी मार्क्स का है। नेक्स्ट सेक्शन बी की अगर बात करें तो इसमें आपके क्वेश्चन हो गए दस टोटल, इकतीस से चालीस तक, हर क्वेश्चन दो नंबर का है, तो ये आपका हो गया ट्वेंटी मार्क्स का। सेक्शन बी जो है आपका वो ट्वेंटी मार्क्स का हो गया। सेक्शन ए टोटल फिफ्टी मार्क्स का हो गया, सेक्शन बी जो है आपका वो ट्वेंटी मार्क्स का हो गया। और सेक्शन अगर सी की बात करें तो इसमें क्वेश्चन इकतालीस से पचास जो है वो दस मार्क्स के हो गए, दस क्वेश्चन एक एक नंबर के, और इक्यावन से साठ जो है वो दस क्वेश्चन आपके जो है दो दो मार्क्स के, तो ये टोटल ट्वेंटी मार्क्स का हो गया। तो अगर ओवरऑल टोटल सम करके देखा जाए सेक्शन सी में तो आपके टोटल मार्क्स हो गए थर्टी मार्क्स, ठीक है। तो सेक्शन ए में आपके टोटल मार्क्स हो गए फिफ्टी, सेक्शन बी में आपके टोटल मार्क्स हो गए ट्वेंटी और सेक्शन सी में आपके टोटल मार्क्स हो गए थर्टी, ठीक है।
ये रहा सेक्शन ए टोटल 50 मार्क्स का, सेक्शन बी टोटल 20 मार्क्स का और सेक्शन सी जो है दैट इज 30 मार्क्स। अब जो सेक्शन बी और सेक्शन सी है इसमें आपको पता है कि कोई नेगेटिव मार्किंग नहीं है, ठीक है। तो इन सेक्शन में थोड़ी सी कह दो कि हमारी चिंता जो है वो कम हुई कि कम से कम गलत करने पर नंबर कटेंगे तो नहीं। बट इसका मतलब ये नहीं कि हर आंसर आप गेस करके लगा के आओगे, ऑब्वियसली नहीं करोगे ऐसा। लेकिन सबसे महत्वपूर्ण सेक्शन जो आप देख पा रहे होगे जो उभर के आया है वो है आपका सेक्शन ए, जो 50 नंबर का है, 50 मार्क्स का। अब आपको एक चीज तो पता है, आप कोई भी एग्जाम की प्रिपरेशन करने जा रहे होते हैं, अगर आपने साल भर अच्छे से पढ़ाई की है तो बहुत सारे ऐसे क्वेश्चन होते हैं जो आपको कलम चलाने की जरूरत नहीं होती जिनको हल करने के लिए, वो बस देख के टिक हो जाते हैं कि हाँ ये आंसर होगा इसका। ऐसे हर एग्जाम में आपके साथ होता होगा, जितने बार भी आपने कभी भी एग्जाम कोई भी दिए होंगे जो आपके कॉम्पिटेटिव एग्जाम्स होते हैं, आपको कई सारे ऐसे क्वेश्चंस होते हैं, काफ़ी सारे, जिनके आपको आंसर तुरंत देखते ही पता चलता है कि हाँ ये आंसर आएगा। और ये तभी होगा आपके साथ जब आपने प्रैक्टिस कर रखी हो पहले। ऐसे नहीं कि आपने कुछ पढ़ा नहीं है साल भर और अचानक से उठ के गए और आप बहुत सारे क्वेश्चन ऐसे ढूंढ पाओगे जो बिना सॉल्व करे क्या नाम है आप आंसर लगा के आओगे, ठीक है, ऐसा कभी नहीं होगा। उनके साथ होगा जिन्होंने साल भर अच्छे से प्रैक्टिस करी है। अच्छे से प्रैक्टिस कैसे करेंगे वो भी हम अभी डिस्कस करेंगे, ठीक है। अब एक चीज़ आप ये समझ सकते हैं, चलो मैं सेक्शन ए की बात कर लेता हूँ। मेरी Strategy पहली तो ये होती है कि भाई मैं एक करके एक जल्दी जल्दी, थोड़ा सा जल्दी जल्दी वो वाले क्वेश्चन पहले टिक कर लेता हूँ, सॉल्व बिना करे वाले जो हैं, मतलब पहले वो वाले सर्कल कर लूँगा मैं जिनको मुझे सॉल्व करने की जरूरत नहीं है, और ऐसे क्वेश्चन मिल जाते हैं ठीक ठाक से, ठीक है। इतने नहीं कि आपको पास करा दें, है ना, रैंक अच्छी ला दें, लेकिन हाँ ठीक ठाक से मिल जाते हैं। तो ये क्वेश्चन पहले आप फटाफट जो है क्या नाम है सर्कल कर लो। इसके लिए अपना ही हिसाब से आप समय निश्चित कर लो, बट बहुत ज़्यादा समय इस पर नहीं गंवाना है आपको, ठीक है। कितना समय निश्चित करना है वो पर्सन टू पर्सन वेरी करता है, बट हाँ इतना जरूर ध्यान रखना कि ये करने के लिए बहुत ज़्यादा टाइम नहीं वेस्ट करना, ठीक है। एक बार कहने का मतलब पूरा पेपर ही गो थ्रू हो जाए आपका, ठीक है। जो आते जा रहे हो फटाफट करते जाओ, और इसमें बहुत जल्दी से करना है ये वाला, ठीक है। चलो अब आप मान लिया हमने कि आपने जो है वो क्वेश्चंस सारे आ, क्या नाम है सर्कल कर दिए या सारे जो है भर दिए जो आपको तुरंत हो जा रहे थे, जिसमें ज़्यादा आपको मेहनत करने की जरूरत नहीं थी, एक आध लाइन कभी लिखनी पड़ गई हो या कुछ बहुत ईजी कैलकुलेशन हो, वो वाले आपने सारे टिक कर लिए, ठीक है। उसके बाद अब आप वापस आइए सेक्शन ए पे, सेक्शन ए से स्टार्ट कीजिए, ठीक है। सेक्शन ए से आप ये देखिए क्वेश्चन सॉल्व करते जाइए, ठीक है। सॉल्व करने करते जाने का मतलब जो क्वेश्चन आप थोड़े से डिफिकल्ट में जिनमें थोड़ी कैलकुलेशन रिक्वायर्ड है वो कैलकुलेशन भी करिए और क्वेश्चन को अच्छे से सॉल्व करते जाइए। जैसे ही आपको आश्वस्त हो, देखो हमको पता चल जाता है कि ये वाला क्वेश्चन मेरा सही है कि नहीं है। हम जब सॉल्व करते हैं उसी समय पता चल जाता है कि ये क्वेश्चन हमारा सही है या नहीं है। तो जैसे ही आपको पूरी तरह से आश्वस्त हो जाए आप कि हाँ भाई ये क्वेश्चन मेरा सही है सेक्शन ए का, ठीक है, तो अगर आपका एक नंबर वाला क्वेश्चन सही है, अब सुनिएगा इस बात को ध्यान से, अगर आपका एक नंबर वाला क्वेश्चन सही हो गया तो अब आपको इजाजत मिल गई है, है ना, कि आप तीन क्वेश्चन गलत कर सकते हो। आप समझिएगा इस बात को, इसका मतलब नहीं कि तीन गलत करके आनी ही है, कहने का मतलब ये कि आप रिस्क ले सकते हो। एक अगर आपने सही कर दिया क्वेश्चन, थोड़ा सा बढ़िया कैलकुलेशन करके, थोड़ा सा कंसंट्रेट होकर सॉल्व करोगे तो तीन गलतियां आपको स्वीकार कर दी गई हैं ना एक क्वेश्चन सही करने से, तो जरूरी थोड़ी कि तीनों गलती करोगे। ठीक है, एक आपका मान लो क्वेश्चन गलत हो गया, दो सही हो गए, तब भी आप फायदे में हैं। ठीक है, फिर आगे आपको यही क्या नाम है फिर से इजाजत मिल जाएगी। जैसे ही आप एक नंबर का एक क्वेश्चन करोगे, आपको तीन क्वेश्चन है ना वो गलत करने की एक प्रकार से कह दो कि थोड़ा सा रिस्क ले सकते हो, ये कह सकते हो। ठीक है ना। और जैसे ही आप दो नंबर वाला क्वेश्चन क्या नाम है करेक्ट कर दोगे, एक सही, दो नंबर आपका सही हो गया, उसके बाद आप फिर से एक आध क्वेश्चन अगर गड़बड़ भी कर देते हो तो उसमें कोई दिक्कत नहीं है। तो थोड़ा सा इस प्रकार से कैलकुलेशन आपको करनी पड़ेगी। ठीक है, और जब अगर आप पहले से ही अच्छी से तैयारी करके गए हैं ना तो गलतियां होने की गुंजाइश कम ही रहती है, और आपको क्वेश्चन देख के तुरंत ही आभास भी होने लगता है कि ये क्वेश्चन मुझसे होने वाला है या नहीं होने वाला है। ठीक है, जिसको लगे कि हाँ भाई ये मेरे से हो जाएगा, है ना, उन्हीं क्वेश्चंस को अटेम्प्ट किया करो। और एग्जाम में ऐसे क्वेश्चन बहुत सारे आते हैं जो आपको छोड़ने के लिए दिए जाते हैं, करने के लिए नहीं होते वो क्वेश्चन। ठीक है, वो दिए इसलिए जाते हैं कि आप छोड़ सको। छोड़ सको का मतलब ये है कि वो इसलिए दिए जाते हैं कि आपका एक प्रकार से टाइम वेस्ट हो, वो नहीं करना है। ठीक है, कुछ सब्जेक्ट्स होंगे जो मेमोरी बेस्ड सब्जेक्ट्स होंगे, है ना, उनमें ज़्यादा जल्दी आप जो है वो पहला वाला प्रोसेस कर पाओगे कि फटाफट जो सर्कल करने के लिए मैं बोला है उनमें ज़्यादा जल्दी कर पाओगे जो मेमोरी बेस्ड एग्जाम्स है, है ना। जैसे मैथमेटिक्स है उसमें मेमोरी बेस्ड नहीं है, उसमें आपको क्या नाम है क्वेश्चन सॉल्व करने पड़ते हैं, तो उसमें ये ये वाले ट्रिक थोड़ी सी मतलब कह दो कि उतनी आराम से नहीं लग पाएगी। ठीक है, उसमें आपको क्वेश्चंस करने पड़ जाएंगे, थोड़े थोड़े कलम चलाने भी पड़ सकते हैं। ठीक है, उसके बाद अब आप आओ सेक्शन बी पे। सेक्शन बी पे टोटल जो है ट्वेंटी मार्क्स का है आपके पास, इसमें आप बढ़िया रिस्क ले सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है। ठीक है, तो ये सेक्शन तो ऑब्वियसली आप पूरा करके आओगे, अगर मैं नहीं कहूँगा तब भी करके आओगे। ठीक है, बट क्वेश्चंस को करने का एक खास तरीका ये है, जब भी आप मल्टीपल सेलेक्ट क्वेश्चन कर रहे हैं तो आप जब ये क्वेश्चन अटेम्प्ट करें तो ये ध्यान जरूर दें, जिनका खास कर कि मेमोरी बेस्ड नहीं है एग्जाम, मेमोरी बेस्ड मतलब जिनको केवल याद करके नहीं जाना कि टिक कर दे बस हो गया। जैसे मैथ्स की अगर मैं बात करूं तो मैथ्स में जो है आपके पास अगर मल्टीपल सेट क्वेश्चन आया हुआ है तो मल्टीपल सेट क्वेश्चन में आपको पता है कि भाई चलो आपको लग रहा है कि ये सही है, अगर डायरेक्ट कोई रिजल्ट से हो रहा है सही तो बहुत अच्छा है, है ना। अदरवाइज आपको थोड़ा बहुत अगर प्रूव करना पड़ जाए तो करो, लेकिन वो जो आपको लग रहा है गलत है वो तभी आप गलत कहो जब आपके पास उसका काउंटर उपलब्ध हो। कभी-कभी लगता है कि गलत है पर वो सही निकलता है, ऐसा बहुत होता होगा आपके साथ भी, ठीक है। और ये कैसे सबसे कम किया जाए वो भी हम देखेंगे, अभी आपको डिस्कस करेंगे कि ये वाली बात की कैसे जब मल्टीपल सेट क्वेश्चन कर रहे हैं तो मैक्सिमम क्वेश्चन अपने सही निकले, उसके लिए क्या Strategy हो सकती है, कैसे उसको अचीव किया जा सकता है, उस पर भी हम बात करेंगे। इसी प्रकार से सेक्शन सी में भी आप इसमें ऑब्वियसली सारे क्वेश्चंस करके आओगे, ठीक है, लेकिन वो वाले पहले कर लेना जो आपको पक्का पता है कि यहाँ हो जाएंगे। जैसे कि मैंने आपको बताया कि एक बार आप पेपर पूरा का पूरा एक बार जब आप पलट चुके होंगे, मतलब देख चुके होंगे हर एक क्वेश्चन, तो आपको ध्यान जरूर होगा कि कौन सा क्वेश्चन आपसे आराम से हो जाएगा। वो अटक जाते हैं दिमाग में, इतना भी अपना क्या नाम है कमज़ोर नहीं है कि हम तुरंत भूल जाते हैं, वो सब याद रहता है कि हाँ यहाँ पे वो वाला क्वेश्चन था जो मुझसे हो जाएगा, ठीक है। तो उनको पहले करना है, उसके बाद फिर आपके पास जो खाली समय बचेगा ऑब्वियसली उसमें सारे क्वेश्चन ट्राई करो। तो बी सेक्शन सी सेक्शन तो आपको बिल्कुल भी छोड़ के नहीं आना है, इसमें कोई नेगेटिव मार्किंग नहीं है, ठीक है, ओके। तो ये तो हुआ कि भाई किस प्रकार से अटेम्प्ट करना है। अब कैसे, जो मैंने अभी बताया कि ऐसा क्या करें कि गलतियां कम हों, ठीक है, गलतियां हमसे कम हो, ऐसा क्या करें, इसके लिए क्या प्रैक्टिस करें, क्या चीज़ करें। तो ये चीज़ सबसे पहले लिखा हुआ है यहाँ पे, आपको बहुत सारे क्वेश्चन प्रैक्टिस करने हैं, ठीक है। बहुत सारे क्वेश्चन कहाँ से प्रैक्टिस करेंगे आप? जो भी एग्जाम में अपीयर हो रहे हैं, ज़रूरी नहीं है कि आपका जैम का ही बस प्रीवियस ईयर आपके पास उपलब्ध हो, आपको केवल जैम के प्रीवियस ईयर नहीं करने हैं। उस एग्जाम, उस सब्जेक्ट का जितना भी नेशनल लेवल पे एग्जाम होता है या टीजीटी पीजीटी के भी इवन सब्जेक्ट वाइज जो एग्जाम होते हैं, हर एक का जो टॉपिक आपके क्या नाम है सिलेबस में है, वो सारे के सारे जो है टॉपिक के क्वेश्चंस आपको करने हैं। मैं पर्सनली एक स्टूडेंट को जानता हूँ जिसको मुझे, मैंने जिसको पढ़ाने का मुझे मौका मिला ऐसा कहूँगा, उसकी जैम में ऑल इंडिया रैंक वन आई थी, मैथमेटिक्स का स्टूडेंट था वो। और जब मैंने उससे बात की कि अभी हाल ही में मैंने उससे बात की कि क्या Strategy थी बेटा तुम्हारी ये रैंक लाने के लिए, तो उसने मुझे एक सिंपल सी बात बोली। उसने पहला चीज़ तो ये बोला, वो मैं अभी बताऊंगा, उसने एक, एक चीज़ जो मुझे बोली, लेकिन उसने मुझसे इतना कहा कि सर जितने भी मार्केट में अवेलेबल थे ना मेरे पास questions bank different different institutions के, या फिर कह दो ऑनलाइन माध्यम से आ, क्या नाम है जो भी मेरे पास क्वेश्चंस उपलब्ध थे, टीजीटी पीजीटी के जो भी क्वेश्चन, जहाँ से भी क्वेश्चन, कहने का मतलब क्वेश्चन आपका शत्रु है, आपको उसको नष्ट करना है। जितने ज़्यादा आप शत्रु नष्ट करेंगे उतने ज़्यादा आप अपने लक्ष्य को प्राप्त करने की ओर बढ़ेंगे। तो जहाँ से भी आपको क्वेश्चन मिले वो सारे के सारे क्वेश्चन करने हैं। अगर मैं मैथ्स की बात करूँ तो मैथ्स में आपका जैसे हर सब्जेक्ट में ही आपका गेट होता है, है ना, NET का एग्जाम होता है, स्टेट लेवल टेस्ट होते हैं, इन सबके क्वेश्चंस का कलेक्शन आपके पास होना चाहिए। सारे ऑनलाइन उपलब्ध हैं, ऑनलाइन उपलब्ध हैं तो ऑफलाइन उपलब्ध हैं। ये सारे क्वेश्चंस का कलेक्शन आपके पास होना चाहिए और ये सारे क्वेश्चंस आपको करने हैं, ठीक है ना। ये हर एक क्वेश्चन आपके आंखों से गुजर के जाना चाहिए। ये तो पहली कह दो कि आपकी रिक्वायरमेंट है, करनी ही करनी है, ठीक है ना। उसके बाद उसने मुझसे एक लाइन बोली थी, उसने कहा था सर ऑल इंडिया रैंक वन लाना केवल मेहनत पे डिपेंड नहीं करता है, बहुत कुछ है जो लक पे भी डिपेंड करता है। वो बता रहा था कि जिस बच्चे की उस साल ऑल इंडिया रैंक टू आई थी उसका बस एक क्वेश्चन गलत हुआ था। तो लक की बात है ना, उस एक ही क्वेश्चन बस उसका गड़बड़ हुआ, अदरवाइज वो भी ऑल इंडिया रैंक वन आता। तो कहीं ना कहीं लक भी थोड़ा सा मैटर करता है, लेकिन याद रखना लक उसी के साथ रहेगा जो पहले से मेहनत करा हुआ हो। कहते हैं ना भगवान भी उन्हीं की मदद करते हैं जो अपनी मदद खुद करते हैं। तो अगर आपने पहले से प्रैक्टिस कर रखी है, अगर आपने अपने आप को पहले से तपा रखा है, है ना, प्रैक्टिस की आग में, तो फिर आप जो है लक भी आपका साथ देगा उस समय, ठीक है। इस बात पे हमेशा विश्वास रखिएगा। तो क्वेश्चंस प्रैक्टिस करना इज मस्ट, उसके, उसका तो कोई विकल्प है ही नहीं, ठीक है। आप कितनी भी थ्योरी लिख के जाओ, मैंने बहुत सारे बच्चों को देखा है जो शॉर्ट नोट्स बनाते रहते हैं, एग्जाम टाइम पे भी शॉर्ट नोट्स ही बन रहे होते हैं उनको, उनको लगता है कि मैं थ्योरी सारा पढ़ के जाऊंगा तो क्वेश्चन तो कर लूंगा अगर मुझे सब याद रहेगा, बट ये बिल्कुल गलत है। और मैंने ऐसे भी बच्चे देखे हैं वो कोई शॉर्ट नोट्स नहीं बनाते हैं, बस एग्जाम क्वेश्चन प्रैक्टिस करते रहते हैं, क्वेश्चन प्रैक्टिस करते रहते हैं और उनका आराम से बढ़िया रैंक आ जाता है और वो क्वालिफाई कर जाते हैं। मैं ये नहीं कह रहा कि शॉर्ट नोट्स बनाना बिल्कुल फिजूल है, नहीं बनाना चाहिए, बिल्कुल बनाना चाहिए। आपके पास रिवाइज करने के लिए एक क्या नाम है कुछ होना चाहिए देखना, आपको थ्योरी थोड़ी सी पलटनी तो पड़ेगी ना एग्जाम से पहले, ठीक है ना, तो होना चाहिए बिल्कुल। लेकिन इसका मतलब ये नहीं है कि एग्जाम टाइम पे, एग्जाम से दो महीने पहले आप जो है शॉर्ट नोट्स बनाने पे लगे हुए हैं। वो शॉर्ट नोट्स उस समय बनने चाहिए जब आप क्लासेस ले रहे हैं। दो महीने पहले शॉर्ट नोट्स बनाने का समय नहीं है, दो महीने पहले, तीन महीने पहले क्वेश्चंस प्रैक्टिस करने का समय है, मॉक टेस्ट देने का समय है, ठीक है। ओके, नेक्स्ट पॉइंट देखते हैं। नेक्स्ट पॉइंट है शॉर्ट नोट्स पे मैं आ गया। एक शॉर्ट नोट्स वो होते हैं जो आप लेक्चर लेते वक्त बनाते हैं, ठीक है। मतलब जैसे टीचर पढ़ा रहे हैं, आपने जो है पूरा का पूरा थ्योरी उस चैप्टर का पढ़ लिया, उसके बाद आपको जो जो जरूरी पॉइंट्स लगे वो आपने अलग से नोट्स में लिख लिए, शॉर्ट नोट्स आपका एक चैप्टर का बन के तैयार हो गया, ठीक है। एक शॉर्ट नोट्स हमको खुद से बनाने होते हैं, जो टीचर नहीं सिखाता आपको, जो आप खुद से सीखते हैं। कैसे सीखते हैं आप? क्वेश्चन करके। अभी मैंने आपको बताया ना बहुत सारे क्वेश्चन करने हैं।
जब आप बहुत सारे क्वेश्चन करोगे तो डेफिनेटली आपको बहुत कुछ अद्भुत सीखने के लिए मिलेगा। बहुत सारे ऐसे क्वेश्चंस होंगे जो आपने कभी देखे नहीं होंगे, जो क्लास में शायद टीचर ने भी नहीं कराए होंगे। ऐसे ऐसे क्वेश्चंस आपको दिखेंगे जो आपको बहुत कुछ सिखा के जाएंगे, और जो भी इंफॉर्मेशन वहां से आ रही है वो सारी की सारी आपको एज अ शॉर्ट नोट जो है वो रखनी है अपने पास। ये वाले शॉर्ट नोट्स बहुत काम के हैं आपके लिए। इसमें आपके काउंटर एग्जाम्पल्स का बढ़िया कलेक्शन बन सकता है आपके पास, ठीक है ना। कुछ ऐसी थ्योरम्स की भी कलेक्शन बन सकती हैं जो क्लास में नहीं कराई हों, ऐसा बिल्कुल पॉसिबल है। कुछ ऐसे फॉर्मूले पता चल सकते हैं, कुछ ऐसे कंसेप्ट पता चल सकते हैं जो क्लास में ना कराया गया हो, किसी बुक में ना हो। जब आप क्वेश्चंस करोगे ना डिफरेंट डिफरेंट कह दो कि, अ, एग्जाम्स के, तो आपको ऐसी बहुत सारी चीज़ें पता चलेंगी, उन सबके आपको शॉर्ट नोट्स बनाने हैं, ठीक है। So create short notes of things you learn while solving questions, है ना। जब आपने क्वेश्चन सॉल्व किए तो उससे आपने जो भी चीज़ें सीखी हैं उनके शॉर्ट नोट्स आपको बनाने हैं, ठीक है। नेक्स्ट पॉइंट पे चलते हैं। सबसे जरूरी है ये, सबसे ज़्यादा जरूरी, आपको अगर एग्जाम में अच्छा स्कोर करना है तो आपको मॉक टेस्ट देने ही देने हैं, जितने भी आपके लिए सुगम हो, जितने भी अगर कहा जाए कि आपके लिए कॉस्ट इफेक्टिव हो, आप अफोर्ड कर सकते हो, ठीक है। अगर आप नहीं अफोर्ड कर पा रहे हो तो सबके लगभग पीडीएफ कहीं ना कहीं मिल जाते हैं, फ्रेंड्स के माध्यम से या किसी भी फोटोकॉपी शॉप के माध्यम से, जहाँ से भी मिल सके वो पीडीएफ लेके आपको प्रैक्टिस कैसे करनी है मॉक टेस्ट की, कैसे देना है वो भी ध्यान से देखना। आपको ये टेस्ट देने हैं स्ट्रिक्टली एग्जाम लाइक कंडीशंस, मतलब आपको तीन घंटे प्रॉपरली बैठना है, ठीक है, कोई भी डिस्ट्रैक्शन नहीं होनी चाहिए उस समय, ठीक है। आपको वो क्वेश्चन, वो सारे के सारे मॉक टेस्ट एकदम ऐसे देने जैसे आप एग्जाम में बैठ के दे रहे हो। अगर पॉसिबल है सबसे अच्छा तो ये होगा कि आप जो है ऑनलाइन वाले दे हो, ठीक है, क्योंकि आपको एग्जाम में भी वही कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट देना है तो और अच्छी प्रैक्टिस होगी, ठीक है। लेकिन अगर नहीं आप दे पा रहे हो ऑनलाइन वाले तो फिर आप जो है, अ, ऑफलाइन इन मतलब ये है कि क्वेश्चन जो है आपको, अ, पीडीएफ फॉर्मेट में होंगे वो भी सॉल्व कर सकते हो, ऐसा नहीं है। लेकिन आपको ये देने जरूर है मॉक टेस्ट, जैसे भी संभव हो आपके लिए, जो भी आपके लिए अफोर्डेबल हो या जो भी आपके लिए संभव हो, ठीक है ना। तो ये मॉक टेस्ट ही आपको बता देंगे कि आपकी तैयारी कितनी है, ठीक है। और ऑलमोस्ट जितने भी मॉक टेस्ट होते हैं, जो, जो भी ऑल ओवर इंडिया में जो भी लोग मॉक टेस्ट बनाते हैं, सबके टेस्ट जो है ठीक ठाक होते हैं, ठीक है। एक न, एक न तो एकदम आईआईटी के लेवल का बनता है, ठीक है, और नहीं ऐसा कहो कि भाई उससे बहुत ज़्यादा नीचे रहता है, इसलिए सारे टेस्ट ठीक हैं, आपको सारे टेस्ट देने चाहिए मेरे हिसाब से, तो जितने भी टेस्ट आपके पास अवेलेबल हो, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें अगर आप ध्यान में रखेंगे, ठीक है, आप बहुत सारे क्वेश्चंस आपको करने हैं, बहुत सारे क्वेश्चन कहाँ से मिलेंगे वो भी मैंने आपको बता दिए। जितने भी एग्जाम आपके सब्जेक्ट के होते हैं इंडिया लेवल पे, उस सारे के सारे आपको, या स्टेट लेवल पे, उस सारे के सारे एग्जाम के क्वेश्चन बैंक आपके पास होने चाहिए।
ठीक है। ये आप तीन महीने पहले करना भी शुरू करोगे ना एग्जाम से, तब भी हो जाएगा, कोई दिक्कत नहीं है। बट फिर आपको थोड़ी मेहनत ज़्यादा करनी पड़ेगी, दिन रात लगाना पड़ेगा, ठीक है। उसके बाद जब आपने क्वेश्चंस कर लिए, फिर उसके बाद आपने जो जो नया सीखा है उस सब के लिए शॉर्ट नोट्स बनाना है आपको। और सबसे लास्ट में सबसे ज़रूरी है कि आपको मॉक टेस्ट उतने सारे देने हैं जितने आपके लिए संभव हों, ठीक है। और ये मॉक टेस्ट ही आपको जा कर के आगे अच्छी रैंक दिलाएंगे, ये मैं आपको बता दूं, क्लियर कर दूं, ठीक है। हमारी बहुत प्रैक्टिस हो जाए, हमने बहुत क्वेश्चन कर लिया, आपको भी पता है कि एग्जाम में ऐसा कभी कभार ही होता है कि एग्जैक्टली वही क्वेश्चन उठ के आ गया है जो आप प्रिपेयर करके गए हो, जो आपने कभी पढ़ा हो या कहीं किया हो। बहुत ही कम होता है, बहुत ही रेयरली होता है ऐसा। दो चार एक आध दो क्वेश्चन, पाँच पाँच दस क्वेश्चन तो कभी नहीं आएंगे, दो तीन क्वेश्चन कभी कभी आ सकते हैं, ठीक है ना। ठीक है, वो दो तीन क्वेश्चन से कुछ ऐसा नहीं होने वाला। तो जब आप क्वेश्चन प्रैक्टिस कर रहे होगे ना, तो आपका पर्पज़ ये नहीं होना चाहिए कि आपका जो यही उठ के एग्जाम में आ जाएगा, इस थिंकिंग से मत चलो। ये बिल्कुल आपको भी पता है कि ये नहीं सही है। आपको क्वेश्चन प्रैक्टिस इस उद्देश्य से करने हैं कि आप वहाँ से क्या नया सीख सकते हो। आप क्वेश्चंस का पोस्टमार्टम करना सीखो कि भाई इस क्वेश्चन में अगर ये बदल दिया होता तो इसका आंसर क्या होता, इस क्वेश्चन में कुछ स्पेशल चीज़ और यूज़ कर ली होती तो उसका आंसर क्या होता है। सारे डायमेंशंस में अगर आप सोचोगे तो आपके खुद ही आप जो है क्या नाम है एक्सपर्ट बन जाओगे अपने सब्जेक्ट के, ठीक है। तो ये सारी चीज़ों पे आप ध्यान दीजिए और निश्चित रूप से आप बहुत अच्छी रैंक ले आएंगे अगर अभी सारी आप चीज़ें कर गए तो, ठीक है ना। तो thank you so much. Last में बस इतना ही कहूँगा कि आप लोग प्रैक्टिस करते रहिए बहुत सारे क्वेश्चंस की और आप डेफिनेटली सक्सेसफुल होंगे। Thank you so much.